जय माता दी गाइस, कैसी हमारी यूट्यूब फैमिली? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, अपनी ज़िंदगी मस्त होंगे। माता रानी सबको खुश रखें। सो गाइस, सुबह के आठ बज रहे हैं और आज हम थोड़ी लेट हो गए हैं। किस लिए लेट हो गए हैं? क्योंकि सुबह पतिदेव का ऑफिस है, बच्चों का स्कूल है, तो आज हम पूजा आराम से कर रहे हैं क्योंकि दिन है गुरुवार, विष्णु भगवान की पूजा करना है, तो इसीलिए ना आराम से कर रहे हैं। तो पहले हम सजा रहे हैं पूजा की थाली। तो जो फूल, बेलपत्र, समी की पत्ती वगैरह लाए हुए हैं, सब रख लेते हैं थाली में। इसके बाद निकालते हैं चने की दाल है, मुनक्का है, गुड़ है, जो विष्णु भगवान का मेन यहाँ पर प्रसाद है। तो पहले हम बेलपत्र भी धुल लेते हैं। और आप लोगों ने सुन लिया, सासू माँ की घंटी बज गई है, यानी उनकी पूजा हो गई है। हमारी पूजा ना गृहस्थ आश्रम में यानी लगे रहो ना, तो सुबह कितना भी हम लोग जल्दी करें कि सूर्य भगवान न निकले, हम विष्णु भगवान की पूजा कर लें, बट नहीं हो पाता है। हाँ, तब होता है जब बच्चों का स्कूल ना हो, पतिदेव का ऑफिस ना हो, तभी अपने काम हो जाते हैं। तो थोड़ी बेलपत्र हमने रख लिया, थोड़ी बेलपत्र ना धुल करके रख देते हैं। तो वैसे भी बेलपत्र दो दिन तीन दिन चल जाती है। और इसके बाद ये है चने की दाल है, मुनक्का है, इसको भी अच्छे से एक दो पानी से अच्छे से साफ से धुल लेते हैं। और सुबह के देखिए बर्तन भी हमारे पड़े हुए हैं, यानी पति देव भोजन करके गए थे, मनु भी थोड़ी बहुत नाश्ता करके गए थे, तो अभी ये बर्तन नहीं साफ़ करेंगे। पूजा करने के बाद ही आराम से हमारे किचन के अपने काम होंगे। तो इस तरीके से ना पूजा की पूरी तैयारी कर लेते हैं। अब हम निकाल लेते हैं गुड़। तो यहाँ पर हमने थोड़ी सी चने की दाल लिया है, क्योंकि इस समय ना जैसे हम व्रत करते हैं तो काफ़ी बहनें हैं जैसे शाम को पूड़ी बनाती हैं, पराठा बनाती हैं, आलू की सब्ज़ी है, कद्दू की सब्ज़ी, यानी नमक नहीं लिया जाता, शाम को आप भोजन कर सकते हो। काफ़ी बहनें हैं तो दाल और नहीं, दाल नहीं, सॉरी, सब्जी रोटी खाती हैं, बट हम तो ना पूड़ी सब्जी खाते ना तो पराठा। ये चने की दाल और गुड़ का प्रसाद जो लगाते हैं ना, यही भोग लगा करके खा लेते हैं। और इस समय तो जैसे आम का सीज़न है तो काफ़ी आम भी हो जाते हैं फलाहारी में। तो यहाँ पर हम आ गए हैं ऊपर और इसके बाद कर लेते हैं केले के वृक्ष की पूजा और वट वृक्ष की पूजा, भोले बाबा की पूजा आराम से करते हैं। और पूजा ना हमको पूजा पाठ ना शांति से ही अच्छा लगता है, यानी सुबह हड़बड़ी में हम पूजा नहीं कर पाते हैं, ये तो आप लोगों से हमेशा बताते रहते हैं। क्योंकि गृहस्थ आश्रम में हम लोग हैं ना, तो पहले अपने गृहस्थ आश्रम में अपने परिवार की पूजा, यानी अपने पति देव की, बच्चों की, और जो लोग गेस्ट आने जाने वाले होते हैं, अगर टाइम से आपने उनको नाश्ता भोजन दे दिया है तो सबसे बड़ी पूजा वही है। तो हमारे पिताजी ना हमको बचपन से यही सिखाते थे, हम ना बहुत ही कामचोर थे, यानी किचन में जाने से ना इतना डरते थे। बड़ी वाली दीदी तो खूब काम करती थी, रानी भी काम कर लेती थी, बट मैं बहुत कामचोर थी। बाहर के काम कितने भी करा लो, पूजा पाठ पूरा दिन करा लो, पर अगर किचन की बारी आती थी ना तो वहाँ से मैं डर जाती थी। इतनी सारे मतलब मुझे झूठ बोलना पड़ता था। बोलती थी बाबू मेरे हाथों में दर्द है, उंगलियों में दर्द है। अम्मा कहती थी हाँ हाँ, जब किचन की बारी आती है ना तो इसके पूरे हाथ पैरों में दर्द शुरू हो जाता है। तो आज भी कुछ बातें याद आया करती हैं कि देखिए जब अपने ऊपर पड़ता है ना तो हम बहनें सब कर लेते हैं अपने काम। तो इसी तरह हमारे साथ है। और आज भी हमारी दीदी हंसा करती हैं, बोली शोभा अब तुझे सब काम करना आने लगा। मैंने कहा हाँ दीदी, किचन के भी काम कर लेते हैं। तो यहाँ पर भोले बाबा की पूजा हो गई। अब चलते हैं नीचे, करते हैं यानी विष्णु भगवान की पूजा की पूरी तैयारी। मौसम ना आज सुबह से ख़राब हो रहा था, ऐसे लग रहा था कि बारिश होने वाली है। तो ये हमारे कल के धुले हुए कपड़े हैं तो ये भी सूख गए हैं। तो हमने सोचा कपड़े निकाल करके रख देते हैं, इसके बाद ही पूजा करेंगे, क्योंकि अंदर अगर पूजा जहाँ पर भगवान जी बैठे हुए मंदिर है वहाँ अगर बैठ जाओ ना तो बाहर की बिल्कुल आवाज़ें नहीं आती। कितना भी कोई आवाज़ करे या बारिश होने लगे तो बिल्कुल आवाज़ ही नहीं जाती। इसीलिए कुछ कपड़े निकाल लेते हैं, जो गीले हैं उनको पड़े रहने देते हैं। और पहले अपने कान्हा जी का पूरा श्रृंगार करते हैं। तो यहाँ पर ड्रेस कान्हा जी का उतारते हैं, अब अपने कान्हा जी को नहलाते हैं और इसके बाद ही विष्णु भगवान की पूजा होगी। तो ये कान्हा जी के वस्त्र ना हमारी नंद रानी बना करके गई थी, कितने सुंदर वस्त्र हैं। और वैसे हम तो कान्हा जी की सेवा करते हैं, बट इतना नहीं, हमको तो अपनी मैया रानी से बहुत प्यार है। और विष्णु भगवान की पूजा हम जो करते हैं, व्रत करते हैं ना, तो बचपन से जब हमारे पिताजी थे ना तब से हम विष्णु भगवान की पूजा करते हैं, यानी हमारी शादी भी नहीं हुई थी तब से ये व्रत करते थे। इसके बाद शादी हो गई, शादी होने के बाद ना फिर ये व्रत हमने उद्यापन कुछ समय के लिए कर दिया था। इसके बाद फिर हमने शुरुआत कर लिया। फिर इसके बाद हमारा गौना हो गया, यानी पाँच साल बाद हम ससुराल आए हैं शादी के बाद। तो आज ना बहुत लंबी बातें आप लोगों से बता रहे हैं। वैसे आज ना हमारी कुछ तबीयत ठीक नहीं है, सुबह से ना एकदम से भारीपन लग रहा है, लेकिन फिर भी आपकी दीदी ना बैठती नहीं है। बस यही होता है कि अपने कामों में लगे रहेंगे ना तो जितने भी तबीयत यानी ख़राब होने के चांस हैं, सर में दर्द है, हाथ पैरों में दर्द है, कमर में दर्द है, तो ये अपने आप छूमंतर हो जाएगा। तो यहाँ पर कान्हा जी को स्नान करा दिया यानी जल से, गंगा जल से। इसके बाद अच्छे से पोंछ देते हैं। इसके बाद अत्र वगैरह तेल वगैरह लगाने के बाद ना कान्हा जी को पीला ड्रेस भी पहना दिए, चंदन टीका भी कर दिए, अब फूलों से पूरा श्रृंगार कर देते हैं। इसके बाद फिर करते हैं विष्णु भगवान की पूजा। तो यहाँ पर ना जब हम आप लोगों से पूजा करते करते ना बहुत सारी बातें कर लेते हैं, क्योंकि पूजा पाठ में क्या बताना है, हमारी बहनें आप लोग पूजा पाठ जानते ही हो। और विष्णु भगवान की पूजा कैसे हम करते हैं आप लोगों से हर बार हम शेयर करते हैं कि विष्णु भगवान की पूजा हम इस प्रकार से करते हैं, आप लोग कैसे करते हो ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर अब कर लेते हैं विष्णु भगवान की यानी कथा। कथा करते समय ना आप लोगों को तो पता है कि ना तो बोलते हैं ना तो उठते हैं, कितना भी कोई आ जाए।
इसके बाद पूजा हो गई। अब आ गए हम अपने किचन में। तो यहाँ पर पहले लेते हैं गर्म पानी और आराम से बैठ कर के पीते हैं। किचन के यही एक हमारा टाइम रहता है कि पंद्रह बीस मिनट आराम से बैठ जाते हैं और एकदम से कोई टेंशन नहीं रहता। लेकिन टेंशन तो आज हमको बहुत है क्योंकि सुबह से ना तबीयत ठीक नहीं है। सबसे बड़ा टेंशन यही है कि हल्का हल्का सर में दर्द भी हो रहा है और यहीं पास में हमको आज सत्यनारायण भगवान की कथा है, वहाँ भी जाना है। लेकिन कंघी हमने कर लिया, हम सोच रहे थे बाल खुला करके ही जाते हैं, लेकिन बाहर बहुत ही उमस वाली गर्मी है, कभी धूप निकल रही है, कभी छाँव हो रही है, तो हम सोच रहे हैं जूड़ा लगा लेते हैं, क्योंकि जब सर में पल्लू लेंगे ना तो और बहुत हमको गर्मी लगेगी, तो थोड़ी बहुत अपना मेकअप भी कर लेते हैं। आपकी दीदी का मेकअप यही है कि थोड़ी सी लिपस्टिक लगा लेना, और इस समय तो हम कुछ भी नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि कुछ लगाते हैं ना तो इतनी गर्मी में ना हालत ख़राब हो जाती है, इतनी हमको घबराहट होती है, इसीलिए ना एलोवेरा बस चेहरे में ऐसे मसाज कर लेते हैं, इसके बाद हम निकल लेते हैं तैयार हो।
गाइस रेडी हो गए हैं और हमने ना वो साड़ी को चेंज कर दिया है, दूसरी साड़ी पहन ली है कॉटन की, क्योंकि बहुत ही गर्मी है उमस वाली। चाय पीने के बाद ना दस पाँच मिनट के लिए ना आराम करने लगे थे, यानी हाथ में फ़ोन था और फ़ोन ऐसी चीज़ है ना कि कुछ भी आप देखने लगो, शॉर्ट वीडियो है कुछ भी, तो टाइम का बिल्कुल पता नहीं चलता है। उन्होंने ग्यारह बजे बुलाया था कथा में, बारह बजने वाले हैं, तो चलते हैं, शुरू हो गई होगी और यहीं पास में ही जाना है, कॉलोनी में ही, तो आप लोगों को भी सुनाते सत्यनारायण भगवान की कथा हम भी सुनते हैं।
जहाँ नेम तहाँ प्रेम है। ये जो नियम केवल प्रेम प्यारा साथ रहेंगे। जब प्रेम से रहेंगे तो कभी कलह होगी, कभी लड़ाई होगी, कभी झगड़ा होगा। प्रेम प्यारा, राम की तरह रहो प्रेम के साथ। इसीलिए जहाँ राम है मर्यादा पहले।
कथा भी आप लोगों को सुना दिए। इसके बाद हवन हो रहा है, हवन के बाद आरती होगी, फिर इसके बाद प्रसाद मिलेगा। और यहाँ पर हमारी बहनें भजन भी कर रही हैं, हमसे बोल रही हैं शोभा सुंदर सुंदर भजन सुना दो। तो हमारी बहनों का यानी ग्रुप नहीं है जो हम साथ में सब लोग मिल करके भजन सुनाते हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों को सुनाते हैं।
आप लोग भी प्रसाद लीजिए, हम भी ले रहे हैं। और इस गर्मी में ना हालत सबकी यहाँ पर भी ख़राब है। फ़ैन तो ऑन है, लेकिन फिर भी सब बहनों को ना इतनी गर्मी लग रही है, एकदम से पसीना पसीना हो रहा है। और इस समय ना कुछ मौसम चेंज हो रहा है, इसीलिए सबके गले में एकदम से खराश सी हो रही है, क्योंकि हम लोग ना ध्यान नहीं देते हैं, फ्रिज का इतना ठंडा पानी भी हम लोग पी लेते हैं, इसीलिए इतनी सारी परेशानियाँ भी हो रही हैं। इस बार तो हम घड़ा भी नहीं ला पाए हैं, क्योंकि गर्मी के समय मायके में रुक गए थे और इसके बाद इधर हमारे दिमाग से हट गया कि हमको घड़ा लाना है। तो भजन कीर्तन होने के बाद प्रसाद लेकर के हम आ गए हैं घर। तो यहाँ पर बच्चों के लिए बना दिए थे गर्मा गर्म तहड़ी, तो बच्चों को भोजन करा देते हैं। इसके बाद थोड़ी समय के लिए आराम करेंगे, क्योंकि आज हमारी तबीयत ठीक नहीं है, अभी भी सर बहुत ही भारी भारी सा है।
शाम के साढ़े आठ बज रहे हैं और मनु गोविंदा जस्ट अभी अभी आए हुए हैं। तो चलते हैं बर्थडे पार्टी करके आते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों को ना खुशी होती है। मनु तो कह रहे हैं छोटे बेबी का बर्थडे हम नहीं जाएंगे, हम लोग तो बड़े हो गए हैं। हमने कहा बेटा फिर कौन जाएगा, आज हमारा भी फास्ट है और अच्छा भी नहीं लगता है ना कि कॉलोनी में इतने प्यार से किसी ने बुलाया है और हम लोग वहाँ जाएँ ना। तो आप लोगों को भी ले चलते हैं, चलिए जल्दी होकर के आते हैं। जब तक पतिदेव ऑफिस से आएंगे ना, इस समय ना पतिदेव बहुत लेट आ रहे हैं, कभी साढ़े नौ बज जाते हैं, कभी दस बज जाते हैं। जब तक वो आएंगे ना ऑफिस से तब तक हम लोग आ जाएंगे।
Birthday boy. वहाँ से आने के बाद ना हम लोग घर आ गए और बच्चे ना घर में रुक गए थे। हम देखें कि अभी पति देव ऑफिस से नहीं आए हुए हैं, तो हमने सोचा चलो मीना मंदिर में भोले बाबा के दर्शन करके आते हैं। टाइम ना साढ़े नौ बज रहे थे, यहाँ भी आरती हो गई थी, लेकिन यहाँ आने से ना इतनी शांति मिल रही थी। हमारे जो सर में दर्द था वो थोड़ा छूमंतर हो रहा है। और इस समय ना पता नहीं अचानक ऐसा क्या हो जाता है, यानी कभी लगता है कि बीपी लो हो गया है, कभी हाई हो गया है। काफ़ी समय से हम सोच रहे हैं कि जाएं हॉस्पिटल और अपना चेकअप करवाते हैं, क्योंकि काफ़ी समय से हॉस्पिटल के चक्कर हमने नहीं लगाया है। और भोले बाबा माता रानी करें कि ऐसे स्वस्थ रखें, सबको स्वस्थ रखें, माता रानी सबका ध्यान दे। तो कभी-कभी होता है ना, यहाँ आने के बाद थोड़ी सी जो भी अपनी परेशानी है ना, माता रानी को भोले बाबा को बता देते ना, तो हमारी परेशानी भी दूर कर देते हैं। सो गाइज आज का ब्लॉग काफ़ी लंबा हो गया, तो इस ब्लॉग का एंड भी करेंगे। जय माता दी गाइज, हर हर भोले।